ब्राम्भन, देवशी रोमने, तुम सदा समस्य जगत के उपकार में लगे रहते हो, तुमने लोगों के हित की कामना से बहुत उत्तम बात पूछी है, जिसके सुनने से समपुर्ण लोगों के समस्य पापों को छै हो जाता है, उस अनाम है शिप्तत्त्तु का, मैं तुमसे व अधिकार था, ना सूर्य दिकाई थेते थे, ना चंद्रमा, अन्यान ग्रहों और नक्षत्रों का भी पता नहीं था, ना दिन होता था, ना रात, अगनी, प्रत्वी, वायू और जल के सत्ता भी नहीं थी, प्रधान तत्व से रहित सूना, आकाश मातर शेस था, दूसरे कि असी तेश की उपलब्धी नहीं होती थी, अध्रस्ट आधिका भी आस्तित्व नहीं था, शब्द और इस पर्स भी साथ छोड़ चुके थे, गंधा और रूप की भी अभी व्यक्ति नहीं होती थी, रस का भी आभाव हो गया था, दिशाओं का भी भान नहीं होता था, इस मात्र वही शेज था, जब यह वह ऐसा जो इत्यादी रूप से निजिस्ट होने वाला भाव भावात्मत जगत नहीं था, उसी समय एक मात्र सत्ही शेज था, जिसे योगी जन अपने हिर्दय आकाश के भीता निरंतर देखते हैं, वह सब तत्त्तु मन का विशे नहीं है, वाने की भी बहां तक कभी पहुँच नहीं होती, वह नाम तथा रूप रंग से भी सुनने हैं, वह ना इस थूल है, ना क्रश है, ना हस्प है, ना देर्ध है, तथा न लगू, ना गूरू, उनमें ना कभी ब्रधी नहीं होती, ना हास्व, शुती भी उसके विशे में च निरूपन कर पाती है। उसका कोई विशेश विवरण देने में असमर्थ हो जाती है। संकोच विकास सशुने तथा चिनमे हैं। जिस परवर्मा के विशे में ग्यान और अज्यान से पूर्ण उक्तियां दोरा इस प्रकार विकल्प किये जाते हैं। उसने कुछ काल के बाद दुद्य की इक्षा प्रकट की। उसके भीतर एक से अनेक होने का संकल्प उदित तब निराकर परमात्मा ने अपनी लीला शक्ति से अपने ले मूर्थी आकार की कल्पना की। बह मूर्थी संपुर्ण एश्वर गुन से संपन्य, सर्व ज्यानी मै, सुप सौरूपा, सर्व भ्यापनी, सर्व रूपा, सर्व दर्शिनी, सर्व काड़नी, सब की एक मात्र वंदिनिया, सरवाग्या, सब कुछ देने वाली और संपून संस्कृतियों का केंदर थी। उन्ही को ईश्वर कहते हैं। उस समय एकाकी रहकर सुएक्षय अनुसर बिहार करने वाले उन्सदाशिव ने अपने बिग्रह से ही स्वयम एक स्वयम भूता शुरस्टी की रचना की। जो अपने श्रियंग से कभी आलग होने वाली नहीं थी। उस पराशक्ति को प्रधान, प्रकति, गुणबति, माया, बुध्धी तत्व की जन्नी तथा विकार रहित बताया गया है। वह शक्ति अम्धिका कही गई है। उस्सी को प्रकति सर्वेश्वरी, दुईदेव जन्नी, नित्या और मूल कारण भी कहते हैं। सदशिव द्वारा प्रकत की गई उस शक्ति की आड़ भुजाएं हैं। वह शुब लक्षणा देवी के मुख की शोभा विजित्र है। वह अकेली ही अपनी मुख मंडल में सदा एक सहसर चंद्रमाओं की कान्ती धारन करती है। नाना प्रकार की आभूशन उनके शिरी अंगों की शोभा बढ़ाते हैं। वह देवी नाना प्रकार की गतियों से संपन्न हैं। उसके खुले हुए नेत्र खीले हुए कमल के सामान जान पड़ते हैं। वह आचिंद्ने तेज से जगमगाती हैं। वह सबकी योनी हैं और सदा उद्दमशील रहती हैं। एक आकनी होने पर बह माया संयोग बस अनेक हो जाती हैं। वह जो सदा शिव हैं बेपरम, पुरुष, इश्वर, शिव, शंभू और महिश्वर कहते हैं। वह अपने मस्तक पर आकाश गंगा को धारन करते हैं। उनके भाल देश में चंद्रमा, शोभा पाते हैं। उनके पाँच मुख हैं और प्रतेक मुख में तीन-तीन नेत्र हैं। उनका चितसदा प्रसंद रहता है। बेदस भुजाओं से युग्द और त्रिशूल धारी हैं। उनके शिरी अंगों की प्रभा कपूर के समान स्वेद गौर है। बेसारे शरीर में अंगों में भस्म रामाई रहते हैं। उनकाल रुपी ब्रह्मा एक समय ही शक्ति के नात शिव लोक नामक शेत्र का निर्मान किया था। उस उत्तम शेत्र को काशी कहते हैं। वह परम निर्मानिया मोक्ष का इस्थान हैं, जो सब के उपर विराज मान है। वेप्रिया, प्रियतम रूप, शक्ति और शिव जो पर्मनंस वरूप हैं। उस मनुरम शेत्र में नितिनिवास करते हैं। काशी पूरी पर्मनंस वरूप नी है। मुने, शिव और शिवा ने प्रलैकाल में भी कभी उस शेत्र को अपने सानिक्थ से मुक्त नहीं किया है। इसलिए विद्वान पुरुष उसे अभिमुक्त शेत्र के नाम से जानते हैं। भै शेत्र आनंद का हीतु है। इसलिए पिनागधारी शिव ने उसका नाम आनंद वन रखा है। उसके बाद भै आभिमुक्त के नाम से भी प्रसिद हुआ। देवर्षे एक समय उस आनंद वन में रमन करते हुए। शिवा और शिव के मन में यह इक्षा हुई कि किसी दूसरे पुरुष की भी स्रिस्टी करनी चाहिए। जिस पर व्यह शिष्टी संचालन का महान भार रखकर हम दोनों केवल काशी में रहकर इक्षा अनुसर विचरें और निर्वान धारन करें। वही पुरुष हमारे अनुग्रह से सब के स्रिस्टी करें, पालन करें और वही अंत में सब का सहार भी करें। यह चित एक संबुद्र के समान हैं। इसमें चिंता की उताल तरंगे उठ उठ कर चंचल बनाए रहती हैं। इसमें सब तत्वगुन रूपी, रत्न, तमोगुन रूपी ग्राह और रजोगुन रूपी मूंगे भरे हुए हैं। इस विशाल चित्र संबुद्र को संकुचित करके हम दोनों उस पूरुष के प्रसाथ से आनन कानन काशी में सुख पूर्वक निवास करें। वह आनन्द वन वह इस्थान हैं जहां हमारे मनुब्रती सब ओर से निस्सिमट कर इसी में लगी हुई है। तथा जिसके बाहर का जगत चिंता से आदूर प्रतीत होता है। चमा गुंड से युक्त उस पूरुष के लिए ढूनने पर भी कहीं कोई उपमा नहीं मिलती थी। उसकी कानती इंदर निल मनी के समान श्याम थी। उसके अंग अंग में दिव्य शोभा छिटक रही थी। और नेत्र प्रफुल कमल के समान शोभा पा रहे थी। शिरी अंगों पर सुर्णे किसी क्रांती वाले दो सुन्दर रेश्मीर पितामबर शोभा दे रहे थी। किसी से भी पराजित ना होने वाला वह वीर पूरुष अपने प्रजण भुश दन्डों से सुशोभित हो रहा था। तद अंतर उस पूरुष ने परमेश्वर शिप को प्रणाम करके कहा। स्वामिन मेरा नाम निश्चय कीजिए काम बताईए उस पूरुष की यह बात सुनकर महेश्वर भगवान शंकर हसते हुए मेख के समान गंभिरवानी में बोले। बत्स ब्यापक होने के कारण तुम्हारा नाम विश्णु नाम से विख्यात हुआ। इसकी सीवा और भी बहुत से नाम होंगे जो भगतों को सुख देने वाले होंगे। तुम सु इस्थित उत्तम तप करो क्योंकि बही समस्थ कारियों का साधन है। ऐसा कहकर भगवान शिव ने स्रासमाग से शिरी विश्णु को वेदों का ज्यान प्रदान किया। तदंतर अपनी महिमा से कभी चुत ना होने वाले शिरी हरी भगवान शिव को प्रणाम करके भारी तपस्य करने लगे। और शक्ति सहित परमेश्वर शिव भी पार्षद गणों के साथ बहां से आद्रश हो गए। भगवान विश्णु ने दुधिरत काल तक बड़ी कठोर तपस्य की। तपस्य के परिश्रम से युक्त भगवान विश्णु के अंगों से नाना प्रकर की जल धाराये निकलने लगी। यह सब भगवान शिव की माया से ही संभव हुआ। महामुने उस जल से सारा आकाश व्याप्थ हो गया। और ब्रह्मरूप जल अपने इश्पर्स पात्र से सब पापों को नाश करने वाला सिद्ध हुआ। उस समय ठके हुए परमपुरुष विश्णु ने स्वयम उस जल में शायन किया। बहदीर्थ काल तक बड़ी प्रसन्यता के साथ उसमें रहे। नार अर्था जल में शायन करने के कारण ही उनका नारायन यह शुति सम्मत नाम प्रसिद्ध हुआ। उस समय उन परमपुरुष नारायन के सिवा कोई दूसरी प्राकत बस्तु नहीं थी। उसके बाद ही उन परमात्मा महत्मा नारायन देव ने यथा सम्मव सभी तत्व प्रकट हुए। महामते, विद्वान, मैं उन तत्मों की उत्पत्ती का प्रकार बता रहा हूँ। सुनो, प्रकटी से महत्व प्रकट हुआ, महत्व से तीन गुण। इन गुणों के भेट से ही त्रिविद अहंकार की उत्पत्ती हुई। अहंकार से पाँच तनमात्राएं हुई और उन तनमात्राओं से पाँच भूत प्रकट हुए उसी समय ज्यानिंद्रियों और कम्रेंद्रियों का भी प्रादरुभाव हुआ मुनिश्रेश्ट इस प्रकार मैंने तुम्हें तत्वों की संख्या बताई है इन में से पूर्षों को छोड़कर शेश सारे तत्व प्रकती से प्रकट हुए हैं इसलिए सब के सब जड़ हैं तत्वों की संख्या 24 है उस समय एका कार हुए 24 तत्वों को ग्रहन करके बेपरम पुरुष नारायन भगवान शेव की इक्षा से ब्रह्मरूप जल में सो गए